अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल फिट, फाइन, हैप्पी और हेल्दी होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक हूँ आपकी दुआ से। आप लोग कैसे हैं comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली, सबसे पहले तो आप लोगों से मुआज़त करना चाहूँगी क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि मैं चित्राल जाने के बाद अपने डेली के व्लॉग्स आप लोगों से शेयर करूँगी, यहाँ की खूबसूरती आप लोगों को दिखाऊँगी, यहाँ के लोगों से मिलवाऊँगी और यहाँ का रहन सहन आप लोगों को दिखाऊँगी। लेकिन तीन चार दिन से यहाँ पर इतनी बारिश थी कि जिसकी वजह से इंटरनेट तो बहुत दूर की बात, यहाँ पर मोबाइल के सिग्नल्स भी नहीं आ रहे थे, जिसकी वजह से मैं बिल्कुल भी एक्टिव नहीं थी। और चित्राल के जिस गांव में इस वक्त मैं मौजूद हूँ, ये एक छुपा हुआ गांव है जिसके बारे में कोई भी नहीं जानता और यहाँ पर फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा कम है, बहुत ज़्यादा कम है, जिसकी वजह से मुझे समटाइम ऐसी फीलिंग आती है जैसे मैं पत्थरों के दौर में आकर ज़िंदगी गुजारी हूँ। एनीवेज़, ये तमाम चीज़ें इंशाल्लाह आप लोग मेरे व्लॉग में देखते रहेंगे। अभी आ जाते हैं टॉपिक की तरफ और आज मैं बात करूँगी नैना अकबर पर, जो कि अपनी वीडियो के थ्रू एक यूट्यूबर को जो है वो ये कह रही हैं कि मैं उन पर केस कर दूँगी। मैं काफ़ी वीडियोस देखती आ रही हूँ जो कि नैना अकबर पर बन रही थी और कुछ कम्युनिटीज़ भी मैंने देखी जिनमें नैना अकबर के बारे में कुछ ऐसी बातें की गई थी जिनको खुद एक औरत होकर मुझे ना पढ़कर शर्म आ जाती थी। तो मैं क्या कह सकती हूँ कि उसको मर्द पढ़कर जो है वो कैसा फ़ील करते होंगे। एनीवेज जी, वो कम्युनिटी बनाने वाली भी कोई और नहीं, खुद एक औरत ही थी। अगर कोई मर्द होता तो समझ में आता है कि जी कोई मर्द जो है उसको तरबियत उसकी अच्छी नहीं की गई, या उसको जो है ना औरत से बात करने की तमीज़ नहीं है, या उसके अंदर इतनी अखलाकियात गिर चुकी हुई हैं कि वो एक औरत के बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है, जबकि यहाँ पर जो है वो एक औरत इस तरह की बातें कर रही है और वीडियोज़ बना रही हैं। अच्छा जी, मैं बात कर रही हूँ जवेरिया की। शुएब और जवेरिया ये दोनों कपल पहले व्लॉगिंग करते थे, उसके बाद इन्होंने कपल में ही रिएक्शन देना शुरू कर दिया। और जवेरिया हमेशा पीछे बैठ कर या तो हंसती थी या कभी कभार कोई comment पास कर दिया करती थी, लेकिन रिएक्शन नहीं दिया करती थी। कुछ अर्सा पहले जो है वो शुएब ने एकदम से ट्रैक चेंज किया और उसने जो है वो लोगों की मदद करना शुरू कर दी। एक अच्छा चैनल उनका वो भी चल पड़ा और अच्छा काम भी वो करते हुए नज़र आ रहे थे। उसके बाद जवेरिया जो है वो मंज़र आम पर आई, शुएब जो है वो साइड पर हो गए और जो जवेरिया है इन्होंने रिएक्शन देना स्टार्ट किया। तो तब मैंने पहली दफ़ा जवेरिया को बोलते हुए सुना तो उनका बोलने का स्टाइल मुझे बड़ा अजीब सा लगा था, यानी कि रिएक्शन वो नहीं दे रही होती थी, वो बाकायदा जैसे किसी को ललकार रही होती थी, जैसे पंजाबी फ़िल्मों की एक्ट्रेसेस सामने आ जाती थी, थी ओए जट्टा ओए घोंचुआ, इस तरह करके वो बात कर रही होती थी। एनीवेज, हमें इससे भी कोई एतराज़ नहीं था, उनका चैनल है, उनकी मर्ज़ी, जैसे वो मर्ज़ी रिएक्शन देना चाहे, हमने इसके ऊपर भी किसी किस्म की कोई बात नहीं की थी। और मेरा मानना ये है कि आप अगर रिएक्शन देना चाहते हैं तो बने हुए मसाइल के ऊपर आप रिएक्शन दें, ना कि मसाइल बना कर उनके ऊपर रिएक्शन दें। और अगर आपको किसी की वीडियो में कोई बात अजीब लगती है, आपको लगता है कि वो यूट्यूबर जो है वो झूठ बोल रहा है और लोगों को वो मिसलीड कर रहा है, या उसके झूठ से जो है वो सोसाइटी के ऊपर गलत असर पड़ रहा है या फिर उसके झूठ बोलने से किसी की ज़िंदगी पर असर पड़ रहा है, तो तब आप उसके ऊपर रिएक्शन दो, ना कि आप उसकी ज़ाती ज़िंदगी में उसकी बॉडी के पार्ट्स को लेकर उसके पीछे पड़ जाएं और इस तरीके के अल्फाज बोलें कि सुनने वाले तक को शर्म आ जाए। एनीवेज जी, दो तीन दिन पहले जो है वो नैना ने भी इसके ऊपर एक वीडियो बनाई और उन्होंने कहा कि वो उनके ऊपर केस करेंगी, वो बर्दाश्त कर करके अब थक चुकी हुई हैं, उन्होंने पिल्स भी ली हैं कोई और वो डिप्रेशन में जाती जा रही हैं कि इनके इस तरह के अल्फाज से। तो यहाँ पर मेरी काफ़ी यूट्यूबर सिस्टर्स ने भी वीडियोस बनाई जिनकी मैं वीडियोस देखती आ रही हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरीके से जिन पॉइंट्स को सामने रखना चाहिए था वो अभी तक मेरी कोई भी यूट्यूबर सिस्टर सामने नहीं रख सकी। आ, सभी बहुत अच्छा काम कर रही हैं और सबने बड़े वैलिड पॉइंट सामने रखे, लेकिन मुझे लगता है कि कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिनको या कुछ सवाल ऐसे हैं जो जवेरिया से पूछने बनते हैं, और वो ये हैं कि पहली बात तो ये कि शुएब जब तक रिएक्शन दे रहे थे बड़े अच्छे रिएक्शन दे रहे थे, फ़नी वे में दे रहे थे। मैं तो छोड़ दें, खुद सितारा भी बहुत ज़्यादा इंजॉय किया करती होती थी और उन्होंने पूछा भी था शुएब से जब शुएब एकदम दरमियान से गायब हो गए थे तो उन्होंने उनसे मैसेज करके पूछा था कि आप कहाँ पर हैं, मैं आपके रिएक्शंस को मिस करती हूँ। यानी कि वो फ़नी वे में एक अपनी बात को भी रख देते थे और इस तरीके से करते थे किसी को बुरा भी ना लगे, और हम उनके रिएक्शन को बड़ा इंजॉय भी किया करते थे। और इनके बल्कि मुझे तो वेट हुआ करता था कि शुएब जो है ना वो कब अपना रिएक्शन अपलोड करेगा। उसके बाद जवेरिया सामने आई, जवेरिया का जो तरीका था वो मुझे अच्छा नहीं लगा। हर एक की अपनी चॉइस होती है, लेकिन मुझे जवेरिया का तरीका अच्छा नहीं लगा था क्योंकि एक औरत एक मर्द से ओए ओए करती हुई बात करती हुई अच्छी नहीं लगती है, और ख़ासकर एक पढ़ी लिखी औरत और एक शरीफ घर से ताल्लुक़ रखने वाली औरत तो कभी भी कम अज़ कम ऐसे बात नहीं करती। और बहुत ज़्यादा बदकिस्मती के साथ ये बात मैं कह सकती हूँ कि हमारे पाकिस्तान में रिएक्शन का मतलब ये है कि आपको जब किसी पे गुस्सा चढ़ा हो या किसी के साथ कोई ज़ाती दुश्मनी हो ना, तो आप उसके ऊपर रिएक्शन दे दो और अपने दिल में जितना भी गुस्सा है ना उस रिएक्शन के ज़रिए निकाल दो, जबकि रिएक्शन का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं होता। रिएक्शन का मतलब मैंने पहले भी बताया कि अगर कोई मसला बना हुआ है उसके ऊपर बात कर लें, जैसे आजकल दुआ ज़हरा का चल रहा है या फिर किसी ने कोई झूठ बोला है, किसी के बारे में झूठ बोला है, तो आप आकर उसके ऊपर बात कर लें, तो ये रिएक्शन कहलाता है, ना कि आप किसी इंसान की ज़ातियात पर जाएं और उसकी ज़ात को गंदा करने की कोशिश करें। लेकिन यहाँ पर बात जो है ना वो ज़ातियात से बढ़कर जो है ना वो जिस्म तक जा पहुँची है और वो उनकी Body Shaming करती हुई नज़र आ रही है। पहला सवाल जो मैं जवेरिया से पूछना चाहूँगी वो ये पूछना चाहूँगी कि जवेरिया, आप कहती हैं कि भाई नैना जो है वो अपना दुपट्टा पीछे कर देती हैं या उनके पार्ट्स ऑफ बॉडी जो है वो नज़र आ रहे होते हैं, या यकीन करें ये अल्फाज बोलना मेरे लिए बहुत मुश्किल है, मगर मैं फिर भी कोशिश कर रही हूँ कि मैं जो है वो अपने सवालात को ज़रा क्लियरली रख सकूँ ताकि जवेरिया को प्रॉब्लम ना हो जवाब देने में। कि अगर वो चलें, आप कहती हैं कि वो अपने पार्ट्स ऑफ बॉडी दिखा रही हैं और वो जो है वो इस तरीके से व्लॉगिंग कर रही हैं कि उनका जो गला है वो डीप होता है या आगे पीछे जैसे भी है, ये बातें अगर आप किसी और यूट्यूबर के बारे में क्यों नहीं करती हैं? क्योंकि बहुत से यूट्यूबर्स हैं, बहुत से पाकिस्तानी यूट्यूबर्स हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी यहाँ पे, मैं एक एग्जांपल रख देती हूँ मरियम परवेज़ की। वो कभी जो है बैकलेस साड़ी भी उन्होंने पहन के जो है ना उन्होंने किया हुआ है, शूट करवाया हुआ है, या फिर उनके साड़ी के अंदर कितने शूट्स आए हुए हैं। इस तरीके से बहुत सारी यूट्यूबर्स हैं। अब मैं बैकलेस का वर्ड यूज़ कर रही हूँ जो कि मेरे ख्याल में गलत है, वो नहीं बैकलेस तो नहीं था, लेकिन उन्होंने साड़ी में भी फ़ोटो शूट करवाए हुए हैं। वो अक्सर जो है वो बगैर दुपट्टा लिए भी बैठी हुई होती हैं, या बाकी यूट्यूबर्स भी हैं जिनमें काफ़ी जो है वो जीन्स के साथ भी करती हैं, टॉप भी पहन लेती हैं, छोटी छोटी टी शर्ट्स भी पहन लेती हैं और वो व्लॉगिंग करती हुई नज़र आ रही होती हैं। तो वो क्यों नहीं सिर्फ जो है ना वो नैना क्यों, उनके ऊपर क्यों बात कर रही हैं? इसका मतलब तो ये हो गया कि आप रिएक्शन नहीं दे रही हैं, नैना से आपकी कोई ज़ाती रंजिश है जो आप निकालती हुई नज़र आ रही हैं। दूसरी बात ये कि यहाँ पर आप बात करती हैं हया की और शर्म की, ठीक है जी, नैना जो है वो हया और शर्म के पर्दे चाक करके आगे निकल चुकी है, मैं ये मान लेती हूँ। लेकिन यहाँ पर मैं कुरान पाक की एक सूरत है, सूरह अहज़ाब, उसकी एक आयत है, उसका मफ़हूम रखना चाहूँगी आपके सामने। और उसमें ये कहा जाता है कि ए मोमिन औरतों, अपने सीने ढक लो और अपने चेहरों पर चादरें डालो ताकि तुम पहचानी जा सको कि तुम मोमिन औरतें हो। अगर उसने दुपट्टा जो है नहीं पहना होता सीने के ऊपर तो सर से तो आपके भी उतरा हुआ होता है, बाल तो आपने भी खोले हुए होते हैं, जो कि इस्लाम में मुमानियत है। यहाँ पर ये दर्स बिल्कुल मुझे कोई औरत आकर ना दे कि नज़र जो है ना वो हया में, हया जो है ना वो नज़र में होनी चाहिए, क्योंकि इस्लाम इन लूले लंगड़े किस्म के जो पॉइंट्स हैं ना इनको नहीं मानता। ये जो लूले लंगड़े किस्म के जवाज़ औरतें देती हैं ना इनको बिल्कुल भी नहीं मानता है कि जी औरत को जो है ना वो खुद हया वाली होनी चाहिए, औरत को खुद शर्म होने वाली वाली होना चाहिए। ये तमाम बातें अगर होती ना तो कुरान पाक में ये सूरत नाजिल ना होती, आयत नाजिल ना होती कि सूरत के अंदर ये बात ना कही जाती कि औरतें जब अपने आप को ढक लें। अगर इसका मतलब ये होता कि अगर ख़ुद को ढक लें तो इसका मतलब है कि ये बेगैरत औरतों को कहा गया है, जो गैरत वाली हैं उनको कह दिया गया कि जाओ तुम जो है ना वो खुलेआम घूमो, तुम लोग जो है वो पर्दा ना करो, तुम लोग जो है वो अपने बाल भी खोल के बैठी रहो। हया वाली बात करती हुई वो औरत मुझे समझ में आती जो ख़ुद भी किसी के सामने ना आती हो, जिसके बाल किसी ने ना देखे हो, जिसका चेहरा किसी ने ना देखा हो। तो बाल तो आप भी खोल के बैठी हुई होती हैं, चेहरा तो आपका भी नज़र आ रहा होता है, दुपट्टा आपने भी अपने शोल्डर के ऊपर ही रखा होता है। बेशक आप हेल्दी नहीं है, वो हेल्दी है, जिसकी वजह से उसका जिस्म प्रोमिनेंट होना शुरू हो जाता है और आप उसके ऊपर इस तरीके की बात करती हुई नज़र आ रही हैं। तीसरी बात यह कि आप एक औरत हैं, किस तरीके से आप ऐसी कम्यूनिटी क्रिएट करती हैं जिसमें दूसरी बॉडी, जिस दूसरी औरत की पार्ट ऑफ बॉडी की बात की जा रही है, क्योंकि जो पार्ट ऑफ बॉडी उसके है ना सेम वैसे आपके भी बने। इसका मतलब है कि आप अपनी भी पार्ट ऑफ बॉडी पे उसी तरीके से बात करें, कम ज़्यादा की बात को छोड़ दें आप, लेकिन बात तो ये है ना कि आप अगर दूसरी औरत की जिसामत पे बात करें तो अल्लाह ताला ने वैसी जिसामत आपको भी दे रखी है, तो इसका मतलब है आप उसकी भी जिसामत, अपनी भी जिसामत के ऊपर बात कर रही हैं। बहुत माजरत के साथ आज मैं अटक रही हूँ क्योंकि मुझे इस टॉपिक पे बात करते हुए शर्म आ रही है। तो ये औरत जो है उसके ऊपर डेली वीडियो बना रही है और आगे अच्छा उसने कहा कि मैं इन पे केस करूँगी, तो ये आगे से उसके ऊपर और दीदा दलेरी से दिखा रही हैं कि तुम्हारी माँ ने ऐसा किया था, तुम्हारी माँ के मुँह के ऊपर तेज़ाब क्यों डाला गया, मैं बताऊँ, तुम्हारी जो बाप है उसने ऐसा किया, मैं बताऊँ, तुम जो है ना दुकानदारों के पास जाया करती थी और परचून वालों के पास जाया करती थी, मैं बताऊँ।
मुझे ये चीज़ भी सुन के बड़ी ज़्यादा हैरत हुई, बहुत ज़्यादा मुझे शर्म आई कि देखें, मैं कहती हूँ एक औरत का माजी बे इंतहा गंदा भी सही, बे इंतहा भी गंदा सही, लेकिन अल्लाह पाक जिसको हिदायत दे दे, जिसको अल्लाह ताला राह रास्त पे लाने की बात करते, तो हो सकता है कि कोठे से उठा के तवाइफ़ को भी अल्लाह ताला जो है वो वली जो है ना वो वली की बीवी बना दे, या किसी नेक बुज़ुर्ग बंदे की बीवी बना दे, या उस औरत को ऐसे राह रास्त पर डाल दे जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकती है। तो ये तो अल्लाह ताला के काम है, कौन गंदा कौन बुरा कौन, ये तमाम मामलात जो है ना वो इंसान के और अल्लाह ताला के। आप मैं कोई भी किसी से क्वेश्चन करने वाली नहीं होती, किसी के भी माजी को लेकर, किसी के भी गुनाह को लेकर हम क्वेश्चन करने वाले कोई भी नहीं होते। इसका सारा मामला अल्लाह ताला के साथ है। अगर उसका माजी गंदा था, उसका माजी बुरा था, तो ये उसका और अल्लाह ताला का मामला है, वो अल्लाह को जाकर जवाब देगी। आप कौन होती हैं? मैंने सितारा के मामले में भी कहा था, जब उसकी पिक्चर लीक्स का मामला आया था तब भी मैंने यही वर्ड बोले थे कि मैं एक औरत की इज़्ज़त के ऊपर बात नहीं कर सकूँगी, पता नहीं मैं कितनी गुनाहगार हूँ, पता नहीं आप कितनी गुनाहगार है, पता नहीं दूसरी औरत कितनी गुनाहगार है। हम अपने गुनाहों से बेखबर दूसरे पर जब उंगली उठाते हैं ना, तो एक दफ़ा अपनी उस उठी हुई उंगली को देख लेना तो बाकी तीन उंगलियों का रुख हमारी तरफ होता है। तो खुदा रा किसी औरत के माजी के ऊपर बात करने से पहले सोच लें कि आप भी औरत हैं। अल्लाह ना करे अल्लाह ताला को आपकी अदा बुरी लग जाए कि आप के कौन होती हैं मेरे इस बंदे से सवाल पूछने वाली, जबकि मैं मौजूद हूँ जज़ा और सज़ा का फ़ैसला करने वाला। किसी के सज़ा और किसी को सज़ा देने का या जज़ा देने का हक़ मेरे पास है, तो आप कौन होती हैं सारा कुछ पूछने वाली? तो अल्लाह ताला नाराज़ होकर अल्लाह ताला आपके आगे कोई चीज़ रख दें तो क्या कर लेंगे आप? खुद को इंसान के दर्जे पर रखें, फ़िरौनियत पर मत आएँ। किसी के किरदार पर उतनी बात कर सकें कि कल आपके सामने आए तो आप भी बर्दाश्त कर सकें। आप किसी को ज़हनी अजियत देकर ख़ुद सुकून से कैसे सो सकती हैं? आप ये सोचती हैं दिन अगर चलें वो दुपट्टा नहीं पहनती है, मैं कहती हूँ मैं भी उसके इस अमल को पसंद नहीं करती हूँ, उसका सीना नज़र आ रहा तो मैं भी उसके इस अमल को पसंद नहीं करती हूँ, लेकिन मैं इससे उसका सवाल पूछने वाली कोई नहीं हूँ। उसके साथ उसका भाई खड़ा है, उसके साथ उसका शोहर खड़ा है, उसके साथ उसका बाप खड़ा हुआ है, तीन लोग खड़े हुए हैं। और कुरान कहता है कि अगर एक औरत पर्दा नहीं करती है, एक औरत जो है वो सरेआम सबके सामने आती है, अपना हुस्न औरतों लोगों को दिखाती है, तो उस औरत के साथ साथ उसका बेटा, उसका शोहर, उसका बाप और उसका शोहर भाई चारों जो है वो जहन्नम में जाएंगे। तो जब जहन्नम में जाने के लिए वो चारों मौजूद हैं तो आप कौन होती हैं किसी के ऊपर ये कहने वाली कि तुम्हारी बॉडी यहाँ से नज़र आ रही है, तुम्हारी बॉडी, और आप उसकी बाकायदा पिक्चर्स ले लेके लगा रही हैं। वो चलें गुनाह कर रही है, आपको लगता है ना वो गुनाह कर रही है, मेरी नज़र में वो गुनाह नहीं कर रही है। क्यों गुनाह नहीं कर रही है? ये उसका अमल है, वो अल्लाह के साथ। मैं क्यों किसी के गुनाह और सवाब को जो है ना वो जज करने लगी हूँ? मैं किसी के गुनाह सवाब को जज नहीं कर सकती, क्योंकि ये काम मैं सिर्फ अपने लिए कर सकती हूँ। मैं ख़ुद को देखूंगी कि मैं सवाब कमा रही हूँ कि मैं गुनाह कमा रही हूँ। इंसान ख़ता का पुतला है, क्या पता अल्लाह ताला उसको राह राह रास्त पर लाने के लिए इन्हीं तमाम रास्तों से गुजार रहा हो, क्या पता वो बुराई की तरफ जा रही है, ये अल्लाह ताला जानते हैं। तो अल्लाह के मामलात अल्लाह पर छोड़ दें, आप उसमें मामलात में जो है ना वो दखल अंदाज़ी मत करें, मैं आपसे यही कहूँगी। और यकीन करें, यकीन करें, आज का व्लॉग मैंने बहुत अटक अटक के बनाया है।
इवन मेरी जो हार्ट बीट है ना वो स्टिल अभी बहुत ज़्यादा जो है ना वो तेज़ हुई है कि मुझसे नहीं बोला जा रहा था इस टॉपिक के ऊपर, क्योंकि एक बड़ा ओपन टॉपिक था जिसके ऊपर मैं बात नहीं करना चाहती थी। मैं ऐसी कम्युनिटी नहीं देख पा रही थी, मैं ऐसी वीडियो नहीं देख पा रही थी, तो इसके ऊपर बोलना तो बहुत दूर की बात थी। लेकिन अब मैं इसलिए बोली हूँ क्योंकि अब वक्त ऐसा आ गया कि मुझे लगता है कि इस चीज़ को स्टॉप हो जाना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ बढ़ते बढ़ते हमारे जिस्मों तक आती जा रही है। कल ये ट्रेंड चल पड़ेगा, कल मैं मुझे कोई देखने के बाद इस तरह की बात कर देगा, कल किसी दूसरी यूट्यूबर के ऊपर बात कर देगा। तो हमने इस ट्रेंड को नहीं बढ़ावा देना, हमने नहीं इसको बढ़ने देना आगे। हम इस चीज़ को यहीं पे स्टॉप करेंगे ताकि आने वाले वक्तों में किसी मेरी बहन को, किसी यूट्यूबर सिस्टर को बुरा ना लगे। और यहाँ पर मैं जवेरिया से भी माजरत करूँगी अगर उसको मेरी बात बुरी लग रही है, लेकिन मेरी तमाम बातों को गौर से सुनना और इनको समझना कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। तो अपनी इन अगर आपने रिएक्शन देना है, सौ बार दें, हज़ार बार दें, करोड़ बार दें, आपका चैनल है, लेकिन कुछ असूल अपनाएं, कुछ कायदे बनाएं, फिर उसके बाद रिएक्शन दें, ना कि आप अपनी ज़ाती रंजिश निकालें। पहले आप जो है वो सितारा के बारे में इतना इतना गलत बोल रही थी, आज आप सितारा को सिस्सो कह रही हैं, उसको मजबूत होने का कह रही हैं, क्यों पलट गई हैं आज आप उसके? अब आपको वो मजलूम लगती है, अब आपको लगता है कि नहीं, रिएक्शन ये नहीं होता। अगर आपको सितारा की कोई बात सही लगती है, सौ बार बोलें कि सितारा सही कर रही है, लेकिन अगर सितारा गलत कर रही तो उसकी गलती को भी बयान करें, उसकी गलती को भी सामने रखें, ताकि उसकी अगर आप चाहती हैं कि किसी की इसलाह हो तो इसलाह हो सके, लेकिन इसलाह भी इस तरीके से करें कि दूसरे को डिप्रेशन ना दें। आप दूसरे को डिप्रेशन देने की बात कर रही हैं। तो बस जी, मैं यहाँ पर इजाज़त चाहूँगी। आप लोगों का क्या कहना है इस तमाम मामले में मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मुझे आप लोगों के कमेंट्स का वेट रहेगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट मैं अपना व्लॉग अपलोड करूँगी और मेरे व्लॉग को भी ज़रूर देखिएगा, अप्रिशिएट कीजिएगा मेरी मेहनत को, और मेरी वीडियोज़ को लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अभी इजाज़त चाहती हूँ, मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।